हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Zest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं S S C M T S havaldar के जो आपके एग्जाम चल रहे हैं उनके जो कट ऑफ रेंज है वो क्या जा सकती है और आपका एग्ज़ाम जो है वो किस लेवल का आ रहा है। और कैंडिडेट के जो मेरे पास कमेंट आ रहे हैं वो मैंने कि सर पचासी किए हैं उनको मेरा हो जाएगा क्या, सत्तासी किए हैं, नब्बे प्लस किए हैं, क्या कट ऑफ क्लियर हो जाएगी? आपके इस वीडियो में आपके सवाल रहेंगे और मैं आपको इस वीडियो में जवाब दूंगा कि किस तरीके से एमटीएस हवलदार का आगे का प्रोसेस रहने वाला है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो बहुत से जो कैंडिडेट हैं उन्होंने पचासी प्लस, सत्तासी, नब्बे प्लस और बहुत से जो कैंडिडेट हैं उन्होंने तो हंड्रेड के हंड्रेड सवाल को है जो है अटेम्प्ट कर दिया गया है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपका कितने मार्क्स अगर आपके बन रहे हैं, आपको लगता है क्योंकि आपने एग्ज़ाम दिया है, तो आपका कितने पे सिलेक्शन हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे कि इसके अंदर चार सेक्शन थे, रीजनिंग, मैथ, इंग्लिश और जी के। आपका सभी के पच्चीस पच्चीस सवाल इसके अंदर थे। रीजनिंग के अंदर तो देखिए आपको पच्चीस में से पच्चीस ही करने होंगे और मैथ में आप अगर तेईस या फिर चौबीस भी कर देते हैं, हाई हाई एक्यूरेसी इसके अंदर रहनी चाहिए, जितने आपने किए हैं उतने आपको सही होने चाहिए। और इसके अंदर अगर इंग्लिश में बात करता हूं तो अगर आपने ट्वेंटी प्लस किए हैं और जी के भी काफ़ी इजी है तो ट्वेंटी प्लस आपको करने ही थे। तो ओवरऑल जो आपका अटेम्प्ट जाता है वो पचासी प्लस ही जाता है। अगर आपने पचासी प्लस किए हैं तो आप कहीं ना कहीं एक सेफ कैटेगरी की तरफ हैं अगर आपकी एक्यूरेसी अच्छी है। अगर आपने पचासी नहीं किए हैं, मैं सिर्फ यहाँ पर यूआर कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, जनरल कैंडिडेट की बात कर रहा हूँ। बाद में मैं आपको कट ऑफ रेंज जो बताऊँगा वो सभी कैटेगरी की बताऊँगा, लेकिन अभी जो मैं डाटा एनालाइज कर रहा हूँ वो सिर्फ यूआर कैटेगरी का है। तो इसके अंदर अगर आप पचासी प्लस अटेम्प्ट करते हैं, यानी कि पचासी प्लस करते हैं और उसके अंदर से आपके छः या आठ सवाल जो हैं वो गलत हो जाते हैं, तो भी आपके जो हैं इसके अंदर से आप माइनस कीजिएगा तो पचहत्तर मार्क्स जो हैं आपके इजीली आ जाएंगे। और पचहत्तर रो मार्क्स के बाद हंड्रेड परसेंट चांस है कि आपको जो है सेकंड स्टेज के लिए बुलाया जाएगा। अगर आपकी एक्यूरेसी इतनी नहीं है, इतनी अच्छी नहीं है, तो फिर कहीं ना कहीं आप यूआर के लिए थोड़ा सा पीछे हट जाते हैं, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन भी होने वाला है और आपका जो एग्ज़ाम है अभी ख़त्म नहीं हुआ है, बीच में है, अभी आधे हो गए हैं, आधे होने बाकी हैं। तो इस वजह से जो बात मैं करने वाला हूँ एग्ज़ाम से रिलेटेड वो आप ध्यान से सुनिएगा। देखिए, जिन कैंडिडेट का अपकमिंग शिफ्ट में एग्ज़ाम है तो उनको जितने भी प्रीवियस ईयर में सॉरी प्रीवियस शिफ्ट में सवाल आए हैं उनसे रिलेटेड आपको सवाल कर लेने हैं। अगर आपने उनसे रिलेटेड, उन टॉपिक से रिलेटेड सवाल नहीं किए हैं तो आप अपनी जो शिफ्ट है उसके अंदर अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। वहीं अगर मैं बात करता हूं सेक्शन वाइज, तो रीजनिंग का जो सेक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा इजी है। मैक्सिमम कैंडिडेट जो हैं पच्चीस सवाल ही इसमें अटैम्प्ट करके आ रहे हैं और एक्यूरेसी एकदम हंड्रेड परसेंट है। मैथ के अंदर जो क्वेश्चन है, दो से तीन क्वेश्चन जो हैं वो मॉडरेट क्वेश्चन है, यानी कि उनमें टाइम ज़्यादा लगेगा या फिर बहुतों का आंसर नहीं निकल रहा, लेकिन मैथ के अंदर भी आप बाईस क्वेश्चन को आसानी से बना सकते हैं। वहीं अगर मैं बात करता हूं इंग्लिश की, तो इंग्लिश में अगर आपने ज़्यादा इंग्लिश नहीं पढ़ी, थोड़ी बहुत इंग्लिश पढ़ी है, तो भी आप बीस सवाल को, बीस क्वेश्चंस को आराम से कर सकते हैं। और जीके की अगर मैं बात करता हूं तो जीके में अगर आपने लूसेंट को अच्छे से पढ़ रखा है, क्योंकि जीके तो आपको आनी ही चाहिए, और करंट अफेयर, तो इसके अंदर भी आप बीस सवाल को आसानी से सॉल्व कर सकते थे। अगर आपने इस तरीके से एग्ज़ाम सॉल्व नहीं किया और आपने अटेम्प्ट किए हैं सत्तर या फिर आपने अटेम्प्ट किए हैं बहत्तर और या फिर आपने अटेम्प्ट किए हैं सिक्सटी फाइव या फिर आपने अटेम्प्ट किए हैं सिक्सटी, तो इनका यूआर के लिए कोई मतलब नहीं है। क्योंकि अगर आपकी अपने बहत्तर किए हैं और आपके हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी है तो आप कहीं ना कहीं जा सकते हैं। लेकिन जब भी चार पांच सेक्शन आते हैं इसके अंदर, जैसे मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया, फिर जीके आपका इंग्लिश हो गया, तो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी को मेंटेन करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इसलिए सेवेंटी टू पर आपका जो सिलेक्शन है वो नहीं हो पाएगा अगर आपने सेवेंटी टू अटैम्प्ट किए हैं तो। क्योंकि जो एमटीएस की कट ऑफ है, आप लास्ट ईयर की कट ऑफ या प्रीवियस ईयर में जो एग्ज़ाम हुआ था उसकी कट ऑफ देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा हाई जाती है एमटीएस की जो कट ऑफ होती है, क्योंकि जो एग्ज़ाम होता है वो काफ़ी ज़्यादा ईजी होता है और जो कैंडिडेट होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा अटैम्प्ट करते हैं। बहुत से कैंडिडेट तो हंड्रेड प्लस अटैम्प्ट कर जाते हैं और उनके नाइन्टी प्लस मार्क्स आ जाते हैं। तो इसके अंदर अभी आपको मैंने बता दिया है, लेकिन अगर कट ऑफ रेंज की मैं बात करता हूँ तो यूआर के लिए आप सेवेंटी फाइव प्लस, ओबीसी के लिए आप, ये रो मार्क्स की बात हो रही है यहाँ पर, seventy two plus, E W S के लिए आपका सेम ही रहेगा या एक कम रह सकता है, इकहत्तर मान लीजिए। और अगर मैं बात करता हूँ एस सी एस टी के लिए तो आप अगर सिक्सटी फाइव प्लस हैं और एस टी के लिए अगर आप सिक्सटी प्लस हैं रो मार्क्स में, नॉर्मलाइजेशन के बाद ये जो कट ऑफ होगी या ये नॉर्मलाइज के बाद जो आपके मार्क्स होंगे वो और ज़्यादा इंक्रीज होंगे। ये मैंने रो मार्क्स बताए हैं क्योंकि अभी आपका नॉर्मलाइजेशन होना है, लेकिन अगर आपके इतने मार्क्स बन रहे हैं तो आप सेकंड स्टेप जो होगा उसकी तैयारी कर सकते हैं। आशा करता हूं कि आपके जो सारे डाउट हैं वो क्लियर हो चुके होंगे इस वीडियो के अंदर। एग्ज़ाम का जो लेवल है काफ़ी ईजी है, कट ऑफ रेंज मैंने आपको बता दी है, आपके किस हिसाब से नंबर जो है कैलकुलेट किए जाएंगे फाइनल मेरिट में, वो सब आपको फाइनल मेरिट पर ही पता चलेगा। लेकिन जो आपका प्री एग्ज़ाम है प्री एग्ज़ाम है उसको क्वालिफाई करने के लिए मैंने आपको कट ऑफ रेंज भी बता दी है, raw marks on the basis of raw marks. तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आप प्रेस कर दीजिएगा।